देखिए एक ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है समझिएगा, ये सिंबॉलिकल क्वेश्चंस कहलाते हैं ब्लड रिलेशन के, और इसमें कई बार कंफ्यूजन केवल इतना होता है कि जब ऐसा लिखा होता है, देखिए ध्यान से, इसमें लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ A plus B means A is the daughter of B, यानी ए जो है वो बी की डॉटर है, प्लस का सिंबल ये कहला रहा है। A cross means, A cross B means A is son of B, A जो है वो बी का सन है। And A minus B, minus symbol है, A is wife of B. अब क्या होता है, लोग क्या कंफ्यूज होते हैं, A is wife of B, कि वो सोचते हैं इसको इससे कंपेयर करने लगते हैं इन तीनों को आपस में। नो, ये एक सिंबल है, सिंबॉलिकली है कि प्लस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई का मतलब क्या है, डिवाइड का मतलब क्या है। बाकी आपको क्वेश्चन को पढ़ के ही समझना। जैसे अगर आप फर्स्ट क्वेश्चन देखें तो इसमें बोला है P cross Q minus S, which of the following is true, कौन सा रिलेशन ट्रू है। तो अब आपको देखना है क्रॉस किसके लिए। क्रॉस में ए जो है वो बी का सन है, इसका मतलब पी जो है वो क्यू का सन है, ये सन हो गया, ये मतलब हुआ। अब उसके बाद दिया है माइनस, माइनस है A is wife of B, तो क्यू जो है वो वाइफ है किसकी, एस की। अगर ये वाइफ है तो ये फीमेल हुई, ये हस्बैंड है, ये हो गया। अब आपको रिलेशन बताना है, तो जैसे रिलेशन, जैसे देखें S is wife of Q, नहीं एस जो है वो क्यू की वाइफ नहीं है, हस्बैंड है, ये रॉन्ग हो गया। S is father of P, ये सही है, एस पी का फादर है, ये बिल्कुल सही है। S is father of P. बाकी भी देखो, P is daughter of Q, no, P daughter नहीं है। फिर डी देखो, Q is father of P, Q mother है, तो ये भी गलत है। तो आपको इस तरह के क्वेश्चंस को बहुत ही सिंपल तरीके से करना होता है। जो स्टेटमेंट दिया है उसको क्वेश्चन को देखो, फिर इन सिंबल पे जाओगे तो आपसे मिस्टेक नहीं होगी। तो ये क्वेश्चन फर्स्ट हुआ। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। टू में बोला जा रहा है T minus S cross B minus M, which of the following is not true, कौन सा ट्रू नहीं है ये पूछा है। इसका मतलब है कि तीन ट्रू होंगे, तो केयरफुली करिएगा। पहले तो माइनस का मतलब है A is wife of B, तो टी जो है वो वाइफ है किसकी, एस की, ये वाइफ है तो ये हस्बैंड हो गया। मल्टीप्लाई का मतलब होता है एस क्रॉस बी, और यहाँ पे कोई बॉडमॉस रूल नहीं लगता। मल्टीप्लाई का मतलब है ए सन ऑफ बी, तो यानी जो एस है वो सन ऑफ बी है, तो ऊपर ले लेते हैं थोड़ा, ये सन ऑफ बी हो गया, ये फादर मदर कुछ भी हो सकते हैं। अब T minus S cross B minus M, minus M का मतलब फिर B is wife of M, तो ये मदर हो गई और ये वाइफ ऑफ एम हो गई।
ये हो गया रिलेशन, यानी ये दोनों हस्बैंड वाइफ और ये दोनों, ये दोनों भी हस्बैंड वाइफ हैं, याद रखिएगा, ये इनका बेटा इन दोनों का। अब हम स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो हमसे क्वेश्चन सही होंगे। जैसे बोला B is mother of S, बिल्कुल सही है, बी मदर ऑफ एस है, ये सही है, पर आंसर नहीं है। आंसर पूछा नॉट ट्रू, बी केयरफुल। ऐसे क्वेश्चन में अक्सर हम सही वाला लगा देते हैं, तो ये आंसर नहीं है, स्टेटमेंट ट्रू है, आंसर नहीं है। M is husband of B, ये भी सही है, मतलब आंसर नहीं है। T is wife of S, ये भी सही है, यानी आंसर नहीं, तो इसका मतलब बचा एक ही। फिर भी हम पढ़ते हैं S is daughter of B, S daughter नहीं है, सन है, तो यही रॉन्ग है, इसका मतलब यही आंसर है। इज दैट क्लियर? तो इस तरह के क्वेश्चंस को करने का ये सिंपलेस्ट अप्रोच होता है, कभी भी आपसे मिस्टेक नहीं होगी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या बोला है थर्ड क्वेश्चन में, जरा देखें। Z cross T minus S cross U plus P, what is U to Z? U to Z पूछा है, तो पहले तो क्रॉस का मतलब है Z is son of A son of B, तो टी का सन है कौन? जेड, ये सन हो गया, ठीक है, T is son of Z. अब उसके बाद है minus, T is wife of S, ये हस्बैंड वाइफ हो गए, ये हो गई वाइफ। क्रॉस मतलब फिर से S is son of U, S जो है वो यू का सन हो गया, ठीक है, ये सन हो गया बेटा। अब उसके बाद यू प्लस पी, प्लस का मतलब है A plus B means A is daughter of B, तो पी की ये जो है डॉटर है, ठीक है। अब पूछा है कि आपको relation U to Z, U to Z, ठीक है, ये इसके बेटा है और बेटे का ये बेटा, यानी एक तरह से ये ग्रैंड मदर हो गई, यस और नो? तो this is is right answer, grand mother, right. तो इस तरह के क्वेश्चंस को अगर सही डायग्राम बना के किया जाए तो बहुत इजी होते हैं और वन टाइम का कंसेप्ट है, एक बार बन गया तो फिर कभी मिस्टेक नहीं होगी।